नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का मैं चंद्र सिंह अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, ये जो क्विज है कक्षा नौ के अंग्रेजी विषय की इंग्लिश की क्विज है जो आज ही 25 सितंबर को जारी हुई है, एक अक्टूबर तक आप इसे हल कर सकते हैं। मैं इसका हल लेके आपके सामने आया हूं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्रश्न है जो आगे आपके दूसरे टेस्ट में भी आने की संभावना है। तो आप इस क्विज को हल करें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अपने वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए तथा घंटे का निशान भी दबा दीजिए ताकि आपको सूचना तुरंत मिल जाए। तो चलो शुरू करते हैं अपने क्लास नौ की इंग्लिश विषय की क्विज अभ्यास। ये लो, पहला प्रश्न आपके सामने आ गया। Who brought Toto home and why? Who brought Toto home and why? Toto को घर कौन लाया और क्यों लाया? The grandfather brought Toto home as the monkey looked out of place. The tonga driver brought him home as he was really attached to the monkey. The child brought Toto home for the wanted to play with him. None of the above. तो पहला ही उत्तर है आपका grandmother brought Toto home as the monkey looked out of place, यानी आपका पहला ही उत्तर है, दादाजी लेके आए थे। दूसरा प्रश्न देखिए, choose the correct option. The monkey was pretty, बंदर सुंदर था। The monkey looked mischievous, the monkey had pearly white teeth, और पर्ली वाइट टीथ हो गया। चौथा है ऑल ऑफ द अबो, यानी इनमें से कौन सी बंदर की खासियतें थी? तो बिल्कुल चारों ही खासियत, तीनों ही खासियत थी, तो आपका उत्तर नंबर हो गया चार। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Why was Toto's presence kept secret by the grandfather? Because the grandfather did not want the grandfather to make a fuss, because he wanted to wait for the grandfather to be in good mood, because it was a magical monkey. यानी इनमें से कौन सा उत्तर होगा? तो बिल्कुल आपका पहला और दूसरा उत्तर है, because the grandfather did not want to grand, और ये उत्तर है। तो ऐसी कंडीशन में अगर एक और दो कहाँ पर है? चार नंबर में, तो आपका इस प्रश्न का उत्तर कौन सा हो गया? चार नंबर, बोथ वन एंड टू। प्यारे बच्चों, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, यूट्यूब का, फेसबुक पेज का, व्हाट्सएप ग्रुप का, वहां जाकर उनको क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, grandfather and I put him away in a little closet, who is in the story. तो यानी आई, तो आई कौन है इस कहानी में? आई कौन है? The tonga driver, the author, the grandmother या नन ऑफ द अबो, इनमें से कौन सा है? तो ये है आपका ऑथर। कौन है? ऑथर यानी लेखक। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो, who was Toto's companion in the stable? अस्ताबल में टोटो का कंपेनियन साथी कौन था? द लॉयन, शेर, द डंकी गधा, द रैबिट खरगोश, द हॉर्स घोड़ा। यानी टोटो का साथी इनमें से कौन सा था? कौन था? द डोंकी। कौन सा? द डोंकी था, यानी गधा इनका साथी था। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों अगले सवाल की तरफ।
What is the meaning of apparent? What is the meaning of apparent? Apparent का क्या मतलब है? स्पष्ट होता है, देखो obvious, clearly understood, clearly visible, यानी ऑब्वियस निश्चित रूप से, क्लियरली अंडरस्टूड साफ स्पष्ट समझ में आ जाए, क्लियरली विजिबल देखने के लिए भी स्पष्ट हो, तो ये सारे ही उत्तर होते हैं भाई। तो आपका उत्तर नंबर आ गया चार, all of the above, all of the above. अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। What is the meaning of gradually? Gradually होता धीरे धीरे। अब देखो स्लोली, फास्ट, सडनली, अब्रप्टली, इनमें से किसका अर्थ है? धीरे धीरे, ग्रेजुअली धीरे धीरे। तो आपका पहला ही उत्तर है स्लोली। स्लोली माने भी क्या होता है? धीरे धीरे या धीमे धीमे, तो पहला ही उत्तर है। आगे देखते हैं अगला सवाल कौन सा है। What did Toto do when his bath water became cold? What did Toto do when his bath water became cold? Toto ने क्या किया जब उसका बाथ वाटर है वो ठंडा हो गया। He would get out and run the kitchen fire in order to dry himself. He would ask the grandfather to add some hot water. He would jump up and down. None of the above. यानी इनमें से कौन सा आपका उत्तर है? तो पहला ये ही would get out and run the kitchen fire in the order of dry self. तो इस प्रकार से आपकी ये वाट्सऐप क्विज है वो कंप्लीट हुई। आपने अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबा दीजिए, अन्य साथियों के साथ शेयर कर दीजिए। अगली वाट्सऐप क्विज में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, वहां जाकर क्लिक करके आप हमारी सोशल साइट से जुड़ सकते हैं।